हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rupam beauty parlour में। तो चलिए आज हम आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं Threading. Threading कैसे करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जो हमारे साइड के जो फ्रंट वाले जो बाल हैं, पहले उसे हम कैंची से कट कर देंगे। और हम इस तरीके से कट कर एकदम सीधे कट करना है, गोलाई नहीं देनी है। जब हम गोलाई देते हैं तो उसी से हमारी Threading जो है ऊंची नीची थोड़ी सी लगने लगती है। तो हम स्ट्रेट कट करेंगे और उसके बाद देखिए इस तरीके से पाउडर को लगा लेंगे और क्लाइंट से बोलेंगे कि जो है टाइट ही पकड़ें। अगर क्लाइंट जो कस्टमर है अगर वो टाइट पकड़ेंगी तो उन्हें पेन भी कम होगा और बाल अच्छे से निकल जाएंगे, शेप भी अच्छे से आएंगे। तो इस तरीके से देखिए हमने इनसे पकड़वा दिया है। और जो हमारी Threading होती है, जो Threading के बाल होते हैं तो अंदर तक नहीं घुसना है। तो इस तरीके से देखिए जैसे जो बाल हैं उसके ऊपर ऊपर से ही हल्के हल्के से एक लाइनिंग बनाते हुए शेप देते हुए बाल को निकाल देना है। बहुत अंदर तक नहीं जाना है, जैसे कि आप लोग को दिख भी रहा है वीडियो में। तो एकदम ऊपर से हल्के हल्के बाल जो है और थोड़ा थोड़ा करके, कोई जल्दीबाजी Threading करते समय तो बिल्कुल जल्दीबाजी नहीं करनी चाहिए। आराम आराम से बाल को निकाले, एक एक करके बाल को निकाले, जिससे कि शेप भी ना ख़राब हो और अच्छे से हमारे शेप आ जाए। तो ये हमारी जो है बहुत ही पुरानी कस्टमर हैं और इनके जो इनकी जो Threading थी ये पहले कहीं और बनवाती थी, तो जब से हमारी इनकी दोस्ती हुई तो समझिए आज ये चार साल से हमारे पास ही आ रही हैं। तो इस तरीके से इनकी जो Threading थी वो बहुत ही एकदम सीधी स्ट्रेट थी और पतली सी थी, एक लाइनिंग खींची हुई थी। तो हम इनका समझिए काफ़ी दिन से सुधारते सुधारते अब जाके एकदम थोड़ी Threading इनकी लंबी भी हो चुकी है और थोड़ी सी मोटी भी हुई है और थोड़े से जो है उठे हुए शेप भी दिख रहे हैं, मतलब बन चुके हैं। तो इसलिए देखिए हम जो है ऊपर के बाल निकाल चुके हैं। अब देखिए आपको बता रहे हैं कि ऐसे क्लाइंट से एकदम टाइट ही पकड़वाइए। जितने टाइट होंगे हमारे बाल आसानी से उतने अच्छे से निकल जाएंगे और पेन भी कम होगा कस्टमर को और अच्छे से Threading हो भी जाएगी। और इस तरीके से देखिए हम उसी जगह पे धागा को रखे एकदम आराम आराम से, कि जैसे कि हमारे जो है जो जिस बाल को हमें निकालना है वहीं पे। और देखिए जो फ्रंट वाले जो बाल होते हैं यहाँ पे नहीं छूना है, तो यहाँ पे पहले हम स्टार्टिंग में नहीं छुए थे, पहले हम उधर का करके फिर इधर जो बहुत महीन महीन वाले रोए हैं उसको हम शेप देते हुए क्लीन कर रहे हैं। और बाल को जब भी आप निकालिए, क्लाइंट से टाइट करवाइए, तो उसे जो है थोड़ा सा धागा को ऊपर उठाते हुए ही बाल को निकालिए। और यहाँ पे देखिए जो Threading के जो बाल हैं वहाँ मतलब जो फ्रंट वाले हैं उसको बिल्कुल भी नहीं छूना है। और जहाँ पे बिंदी लगती है यहाँ के देखिए यहाँ के बाल बिल्कुल नहीं छूने हैं, बस नीचे से हल्के हल्के जो रोए होते हैं उसे निकालते हुए हमें शेप को देना होता है।
इस तरीके से। और फिर जहाँ पे जो बीच वाले बाल इतने निकलेंगे, जहाँ पे जो बिंदी लगती है बस हमें उतना ही क्लीन करना होता है। कहीं किसी किसी कस्टमर का देखते हैं बहुत ज़्यादा क्लीन हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता और वो सही भी तरीका नहीं है। तो इस तरीके से देखिए जो है अच्छे से टाइट करवाइए, फिर एकदम आराम आराम से बाल को निकालिए। ठीक उसी तरीके से हमें इधर भी करना है। देखिए कैंची एकदम हम स्ट्रेट जो है कट कर रहे हैं। तो बहुत हल्के हल्के बालों को जो है कट करना है, ट्रिम समझिए ट्रिम करना है। और जो हमारी Threading होती है उसे मिलाते हुए कट करना है, ये नहीं कि बहुत नीचे तक कट कर दें तो फिर वो Threading अच्छी नहीं लगती वो फिर अलग सा शेप दिखता है वो। और इनका फोरहेड भी करना है, तो फोरहेड का भी तरीका हम आप लोग को बताएंगे कि फोरहेड में भी शेप दिया जाता है, किस तरीके से शेप देते हुए निकाले बाल को, जिससे कि वो देखने में थोड़ी सी अच्छी लगे, फोरहेड अच्छा लगे। तो इस तरीके से देखिए अभी तो Threading बन रही है, एक साइड की हो चुकी है, दूसरी साइड भी उसी तरीके से निकाल रहे हैं। एकदम ऊपर ऊपर से जो है हल्के हल्के से हमें बाल को निकालना है। एक पतली सी मतलब जो ऊपर एकदम पतले पतले हल्के वाले बाल होते हैं, शेप के अंदर नहीं जाना है, ऊपर ऊपर से ही बाल को निकालना है। और फिर इस तरीके से नीचे के भी हम टाइट करवाएंगे। अच्छा, जिससे हम कैमरा पकड़वाए थे तो इस तरीके से देखिए अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हो पाया है, बहुत कैमरा बहुत हिल भी रहा है, लेकिन हम आप लोगों को अच्छे से समझा दे रहे हैं, अगर आप लोग थोड़ा ध्यान देंगे तो समझ में आ जाएगा। तो इस तरीके से देखिए एकदम आराम से धागा रखिए और जो सामने वाले बाल फ्रंट वाले होंगे, स्टार्टिंग वाले जो Threading के बाल होंगे वहाँ पे बिल्कुल भी टच न करिए और उसके बगल से बाल को शेप देते हुए ऊपर देखिए, जैसे कि हम देखिए इनकी Threading जो है स्ट्रेट है, लेकिन हम जो बाल निकाल रहे हैं धागा को ऊपर उठाते हुए बाल को निकाल रहे हैं, तो इससे क्या होगी, इनकी Threading थोड़ी सी ऊपर की उठ, उठी हुई बनेगी और बहुत ही अच्छी से मतलब बाल भले ही स्ट्रेट हैं तो इस तरीके से करते करते एक बार में तो नहीं, मतलब कई बार में जैसे हमें सुधारना होता है, जैसे हम आपको बता रहे हैं बहुत सालों से हमारे पास आ रही हैं, तो फिर करते करते फिर जाके इनकी Threading थोड़ी सी हम लंबी किए हैं। जो साइड वाले मतलब दोनों किनारे किनारे के जो बाल होते हैं उसको बिल्कुल भी नहीं छूना चाहिए, उसी से हमारे सेप होते हैं और लंबी Threading अच्छी लगती है। तो इस तरीके से सेप को दें, बाल को ध्यान में देखते हुए बाल को निकालें, ऐसा नहीं है कि बस केवल बाल को ही निकालना है, सेप देना बहुत ही ज़रूरी होता है, तभी हमारी Threading अच्छी लगती है। और क्लाइंट से हमेशा मतलब बहुत टाइट ही पकड़वाएं, जितने टाइट वो पकड़ के रखेंगे उन्हें दर्द कम होगा, बाल अच्छे से निकलेंगे, सेप भी अच्छे आएंगे। तो पकड़ने का ढंग भी अगर सही नहीं होगा तो उससे भी हमारी Threading गलत हो जाती है। तो अब आप अपने हाथ से ही जब Threading बनाएं तो अपने हाथ से ही कस्टमर को टाइट करके पकड़वाएं। तो इस तरीके से देखिए आराम आराम से बाल को निकालिए, एकदम आराम से धागा रखते हुए, जिससे कि जिस बाल को हमें निकालना है हमें उसी पे धागा को रखना है, जैसे कि हमारे जो शेप हैं वो गलत ना हो, एक्स्ट्रा बाल कोई ना निकले।
और Threading होने के बाद दोनों साइड हम मिलाएंगे कि हमारे जो बाल मतलब जो हमारी Threading है वो एक बराबर है और ऊंची नीची नहीं है। ये सारी चीज़ों को हमें ध्यान में देना पड़ता है। तो ये सबको देखते हुए फिर हम दोनों साइड चेक करेंगे। और यहाँ पे हमें जो है बाल थोड़े से जो रोए थे वो ज़्यादा एक्स्ट्रा दिख रहे थे, तो फिर उसको हम क्लीन कर रहे हैं। तो यही है कि Threading होने के बाद भी एक दो बार आप चेक करिए, क्योंकि Threading जो है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो सीधे फेस पे दिखती है। तो Threading हमारी बहुत अच्छे से होनी चाहिए, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। अगर हम आराम आराम से काम करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी और काम भी हमारे अच्छे होंगे और कस्टमर भी हमारी खुश होंगी। तो साइड के देखिए, जैसे कि आप लोगों को Threading में दिख रहा है, जो बहुत हल्के हल्के पतले से रोए जैसे दिख रहे हैं, तो उतनी Threading हमने इनकी बढ़ाई है। तो जैसे जो जहाँ पे डार्क है वहाँ तक इनकी Threading थी, तो जो साइड से थोड़े से जो रोए हैं उसको लेते हुए शेप दिए हैं। तो इसी तरीके से बढ़ाना होता है, तो एक बार में नहीं वो ठीक होगा, आपको जो है धीरे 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 करते हुए करेंगे। जैसे एक दो महीने के बाद फिर छोड़ते हुए करते हुए करेंगे, तब जाके Threading ठीक होती है, तो बिगड़ जाती है एक बार में, पर बनती है कई बार में। तो इस तरीके से देखिए हम फोरहेड को कर रहे हैं। और फोरहेड मतलब इसमें भी डायरेक्शन को देखते हुए हमें बाल को निकालना होता है। तो ये देखिए इधर अपोजिट साइड से से हमें बाल को निकालना होता है। तो एक साइड के हमारे हो चुके हैं और दूसरे साइड हम आए हैं। तो Threading के बाल देखिए इस तरीके से निकालते हैं। और जो फोरहेड के बाल होते हैं तो यहाँ पे देखिए जहाँ पे जो धागा हम अभी ऊपर लगाए हैं, तो सबसे पहले तो आप क्लाइंट से एकदम टाइट ही पकड़वाइए, बाल सारे सिर के ऊपर कर दीजिए। यहाँ पे जहाँ धागा भी रख रहे हैं, यहाँ से एक लाइन बनाते हुए आप पूरे फोरहेड पे ले जाइए और उसके बाद फिर उसके फोरहेड पे फिर बाल निकालिए। तो इससे जो है एक शेप आता है, तो बहुत ही अच्छा लगता है वो और एकदम क्लीन दिखता है। जैसे अभी धागा जहाँ दिख रहा है यहाँ से और पूरे फोरहेड पे हमें गोलाई देते हुए पूरे बाल को जो है निकालना होता है, तो इससे एक शेप आ जाता है। तो ये तरीका है फोरहेड करने का। ये नहीं है कि केवल हमें बाल को ही निकालना है, हर चीज़ में थोड़ी थोड़ी चीज़ का हमें हर छोटी छोटी चीज़ें बातों का ध्यान देना पड़ता है, जिससे कि हम काम आसानी से कर सकें। और ये देखिए हमारी Threading और फोरहेड दोनों हो चुके हैं। और लास्ट में फिर हमें मसाज क्रीम को लेनी है और आईब्रो को हमें ऊपर उठाते हुए मसाज देना है इस तरीके से। इस तरीके से अपने फिंगर की मदद से हमें जो है ऊपर उठाते हुए मसाज देने हैं, जैसे कि आप लोग को दिख रहा है। और फिर फोरहेड पे भी मसाज करना है, कम से कम दो से तीन मिनट तक मसाज दीजिए, जिससे कि आराम मिले थोड़ा कस्टमर को। और पेन ना जो थोड़े बहुत पेन हुए रहते हैं उससे उस, उनको आराम मिलता है।
और बाकी मसाज देने के बाद जो हमारी क्रीम बचती है उसको एक तरह से जैसे गीला कॉटन कर लीजिए या ऐसे ही कॉटन ले लीजिए, उसको ये क्लीन कर दीजिए उसी कॉटन से। तो ये देखिए, ये Threading फोरहेड दोनों कंप्लीट हो चुके हैं। वैसे हमने आपको बहुत ही इजी तरीके से और समझा दिया है, हर एक चीज़, हर एक बात को, छोटी छोटी चीज़ बातों को हमने समझाया है आपको। तो अगर आपसे आप पूरा वीडियो देखे होंगे तो समझ में आ गया होगा। ये इनकी कंप्लीट, ये देखिए जैसे यहाँ साइड से दिख रहे इतने बाल को हमने बढ़ाया है, ये बढ़ाते हुए सेप हमने इनका दिया है।